स्वागत है आप सभी का इस खास सेशन में जिसका नाम है दाहिंदू अडिटोरियल हर देस रुबाद साथ बज़े करते हैं इस सेशन की शिरुवात इस जगा हम बेसिकल दो चीज़ों को सीखेंगे आप बिल्कु नए हैं बड़े ध्यान से सुनेगा नमबर वन इंगलिश को सीखेंगे जहां हम क्याब दोरी होगी और दूसरा हमारा रीडिंग का पार्ट होगा और नमबर टू हम सीखेंगे चैनल अवेर्नेश जो कि हमारे डिस्क्रिप्टर राइटिंग के लिए बहुत ज़दे इंपॉर्टेंट होता है तो हम यह सारी की सारी चीज़ दोस्तों सीखेंगे स्ट करते हैं सेशन को वन बाइवन हैनत तो आप में से वो सारे की सारे लोग आर्टिकल को पढ़ेंगे जो बिल्कुल नए होंगे वो भी कोशिश करेंगे पहली बार चैनल पर आएं हैं दोस्तों तो एक बाद ध्यान से देखें क्या आपने चैनल सब्सक्राइब किया है कि नहीं नहीं किया तो एक बार चैनल सब्सक्राइब कर लिजे एक बाद ध्यान से देखें सभी लोग ठीक है चैनल सब्सक्राइब कर लिजे आए बढ़ते हैं आगे हमारे आटिकल में क्या क्या आया है न्यूस पेपर की तरफ आते हैं वहीं से आप समझ में आएगा आप क्या गरेंगे न्यूस पेपर सिंपल आदाहिंदू.com लिखेंगे दाहिंदू.com लिखा आपने ऐसे ओपीनिन आएगा यहां ओपीनिना के सेक्शन में आते हैं आप इनको पढ़ लेंगे पहला है दोस्तों वर्निंग साइन्स और फ्रेश इंडिया चाइना फेस आफ बेसिकली क्या इंडिया चाइना में फिर से एक अभी बीच में क्या फेस आफ हुआ फेस आफ का मतला होता एक तरीक लेकर काम नहीं कर सकता है डिसकेशन करेंगे फिर क्या इसमें बात हो रही है अगला है बात हो रही है रिन्यूबल एनर्जी के इस्तिमाल के इनर्जी कॉनन ड्रम में अभी अगर हम रिन्यूबल एनर्जी का इस्तिमाल कर लेंगे तो हम बहुत सारी जगा पर एनर्जी के स समस्य रहते हैं वो सारी सारी से सुन सकते हैं डिसकेशन उस पर अच्छा आप देखो फिर इसके बाद अगला जो पढ़ने लाइक आर्टिकल आपके शामने आता है एक तो इस सेंसस का है सेंसस का मतलब होता है दोस्तों कि आप जन्र संख्या गड़ना देख रहें कि पास्ट में दस साल पहले 2011 की क्या थी अब 2021 में होनी पाई तब क्या होगी ठीक है बागी हम लोगे पढ़ लिया था आओ बागी भी पढ़ सकते क्योंकि यह पॉलिटिकल इ दोस्तों मेरे साथ आपको समझ में आता जाएगा यह है आपके सामने स्लाइड है ठीक है लिको मेरे साथ दोस्तों पहला वड़े आपके लिए ट्रांस्ग्रेशन बिसिकली ट्रांस्ग्रेशन का मतलब होता है जब एक व्यक्ति बेसिकली किसी प्रकार के नियम का उलंगन क कोई एक जगा जमीन है उसकी बॉर्डर है वो सीमा का उलंगन कर दे वहाँ पर उसको क्रॉस कर दे यह सब ट्रांस्ग्रेशन में ही आता है हमने लिखा यहाँ पर वर्ड कि लाश में आई ओन है नाउन की तरह इस्तिमाल होगा है नाउन यह भी है एन एक्षिन डाफ्री चैट फ्रीच ब्राम कित्रशवीमन कर दे लाव कहते हैं यह कोई नाउन की तरह दोस्तो इस्तिमाल हुआ है प्रिकेरिएज लिखते जाएए सभी लोग वर्ड के लास्ट में OUS है एड्जेक्टिब की तरह अस्निमाल होता है लिखनो दोस्तों precarious जिसका मतलब होता है not safe, not certain यानि कोई चीज जो की dangerous है उसी को हम कहते हैं precarious है कोई चीज जो dangerous है उसी को हम कहते हैं दोस्तों precarious है अगला सब्दी दोस्तों reticence reticence में देखो word के last में n-c है तो यह noun की तरह स्थिमाल होगा reticence जिसका मतलब है an unwillingness to do something or talk about something किसी इस चीज के बारे में बात करने की जो है इच्छा ना होना उसको हम कहते हैं unwillingness होना बात करने की छन्डा होना An unwillingness to do something और talk about something उसको हम कहते हैं reticence ना उनकी तरह इस्तिमाल होता है ध्यान रखेंगे अगला शब्दे दोस्तो Unilaterally Unilaterally है Unilaterally आप पर adjective होता है Ly लग गया बन गया Unilaterally तो Unilaterally का मतलब होता है कोई भी आप काम कर रहे है तो आप अपने हिसाब से कर रहे है कहने का मतलब है In a way एक ऐसा तरीका that involves doing or deciding something जिसमें आप कोई काम कर रहे हैं या decide कर रहे हैं without first asking or agreeing with another person जिसमें आप दूसरे से कुछ पूछ भी नहीं रहे हैं दूसरे से उस चीज में सहमती भी नहीं ले रहे है आपने अपने मनमाने धंगसे कर लिया एक तरफा कर लिया तो एक तरफा करना अपने मनमाने धंगसे कर लिया आपने हिसाब सही कर लिया दूसरे को involve भी ना करना यह आपका Unilaterally तरीका कहलाता है ठीक है अगला शब्दे आपके लिए दोस्तों modus vivendi यह टेर में दोस्तों पूरा का पूरा एक साथ आता है हमेशा modus vivendi modus vivendi noun की तरह स्तिमाल होता जिसका मतलब है an arrangement या फिर agreement एक प्रकार का agreement बनाया जाए बिट्वीन पीपल लोगों के बीच में institution countries इनके बीच में with different opinions जिसमें अलग-अलग opinions है to exist and work together ताकि वो exist कर पाएं एक साथ काम कर पाएं without disagreeing किसी भी प्रकार का फिर मत भेदना हो तो इस प्रकार के ऐसे किसी भी agreement को क्या करते हैं इसे याद रहेगा अगला शब्द दूस्तो अनटीनिबल वर्ड किलास में भी यह लिए एड्जेक्टिव की तुरह इस्तिमाल हुआ अनटीनिबल भी एसा ही है जिसका मतलब होता है especially of a position or view not able to be maintained or defended against attack or objection कोई भी ऐसा किसी वेक्ति का position या view जो की maintain नहीं हो पा रहा है defend नहीं हो पा रहा हो, किसी पर अगर के attack और objection से कि कोई attack उस पर हुआ या objection हुआ, उस पर वो maintain नहीं हो पा रहा हो, defend नहीं हो पा रहा हो, उसी को हम कहते है, untenable, adjective की तरह इस्तेमाल हुआ है, अगला शब्दे, conundrum, conundrum में noun की तरह इस्तेमाल होता है, दोस्तो, conundrum जिसका confusing and difficult problem or question, confusing, difficult problem या फिर question को हम कहते है, conundrum, पहेली हमने हिंदी में लिख दिया, ऐसे करके ध्यान इसको रखना है, अगला शब्दे, दोस्तो, disclosure, disclosure है नाउन की तरह इस्तेमाल हुआ, disclosure का मतलब है, disclose कर देना, कोई information या अभी नहीं पता है, वो बुजागर कर देना, हमने का है, इसी को हम कहते हैं, दोस्तो, disclosure, first slide है, screenshot ले लिजए, सभी लोग, first slide है, screenshot लिजए, दोस्तो, everyone Done हो गया, हो गया, सुबह सुबह उटके, चाई कितने लोग पीते हैं, मुझे बताइए, चाई पीना बहुत गलत बात होती है अच्छे, नहीं पीते हैं, बना करते हैं, असा नहीं पीते, आओ, next slide पर आते हैं, very good, बहुत बढ़े हैं, तुम लोग इतने हुश्यार, एक बार अपने emoji ये बना बना किया, और दो थोड़ा emoji से पता चल पाता है, आपके भाव मेरे जुड़ पाते हैं, मुझे समझ में अगला शब्दे दोस्तो, headwind, अब ये head, head के सामने wind आ रही है, ये headwind है, कहनेगा मतलब है, a wind that is blowing towards a person और vehicle, एक person चाहरा है सामने, उसके सामने से आ रही है, एक आपका vehicle जा रहा है, ये अपके कहलाता है, दोस्तो, headwind, so that it is blowing from the direction in which the person और vehicle is moving, और ये किस direction से आ रही है, जहां इसे person और vehicle move कर रहा है, उसी को हम कहते है, headwind, मैं ये चाही नहीं पी रहा हूँ, ठीक है, बलत फैमी मतले है, ये दिख रहा है, पानी है, ममम, चाही नहीं पी नहीं चीए, ये तरह गरम कि ये चाही की तरह लग रहा है, लेकिन अब ऐसे से क्या होता है, कि बोलने से बेटर रहता है, बोलते रो, बोलते रो, बोलते रो, तो गले में समस्या नहीं रहती, है न, हाँजी, अगला वड़े, quest, noun की तरह इस्तिमाल होता है, जिसका मतलब है, a long search for something that is difficult to find, है न, काफी मुश्कील भरी कोई चीज़े को ढूंड रहे है, आप लंबे समय से सर्च करो, उस लंबे समय की खोज को ही हम, quest कहते हैं, अगला सब्द है, tardy, adjective की तरह इस्तिमाल होता है, tardy, which means, slow to act, move or happen, slow to act, slow to move, slow to happen, happening, arriving, after the planned, expected or usual time, कोई चीज़ हो रही हो, planned time, जो है, expected planned time है, उसके तब हो रही हो, expected or usual time, बशुकम कहते है, tardy, मतलब सो थोड़ा देर ही हो, slow हो रही हो उसके कहते है, tardy, याद रखेंगे, अगला सब्दे, encroach, वर्भी की तरह इस्तिमाल होता है, encroachment सुना है, अतिक्रमड सुना है, वही न, कि सरकारी जमीन है, लोगों ने छज्जे निकाल रखे होते हैं, अपने घर के सामने वहाँ पर, तो वह encouragement हो गया, सडकों पर, सरकार जमीन है, तो अफिसर को, सडकों पर, लोगों ने अपनी दुकानों के थोड़ा-थोड़ा बढ़ा रखा है, तो वो थोड़ा-थोड़ा encroachment हो गया, यानि किसी की property में आपने क्या, illegally, वहाँ पर entry मार रखी, वही encroachment है, to use more of something than you should, जितना आपको यूज करना चाहिए, उ पुड़ी पुराने लोग कई बार कहते हैं, ये लो, ये खाओ, ये राम बाड़ है, अब राम बाड़ का मतलब है, राम भगवान का बाड़ है, अब तो ये किसी को इससे बचेगा नहीं, सारे का सारे तुमारे दुख दर्व दूर हो रहेंगे, तो पैनेशिया का मतलब यह होता है एक प्रकार की ऐसी दवाई, तो हर प्रकार की बीमारी को मतलब निप्टा दे, something that will cure all diseases and solve all problems and difficulties, ये यूनिवर्सल रेमिडी है, उसी को हम कहते हैं, पैनेशिया, या आद दोस्तों नाउन के तरह अस्तमाल होता है, स्क्रीन शॉट लीजे, यह आपके second slide है, और आ PDF डाउलोड करने की टेंशन आप बल्गुल मतलीजेगा, PDF आपको मिल जाएगी इसकी टेलीग्राम पर, जैसे मैंने कल PDF दीती, same as दोस्तों PDF आपको आज भी मैं दे दूँगा, टेलीग्राम बल जोईन करके रखना, टेलीग्राम के लिए description में लिंक लगा हुआ है, एक काम कर देंगे दोस्तों मेरे साथ क्या आप सेशन ने अभी तक शेयर नहीं किया है, तो एक बार सेशन को शेयर कर दीजे दोस्तों, आप जब सेशन शेयर करते हैं, तो maximum लोगों तक पहुँच पाता है सेशन, और उससे क्या होता है, बेनिफिट होता है, और भी बहुस सारे स् हाना, एक हाना वर्ब मेरे दोस्तों है, वह फ्रेसल वर्ब जुकिकों है, यह वा फ्रेसल वर्ब जो कि कल के नियूस पेपर मे आई, मैंने उसको लिखरां कि या, हाला कि एक वोड तो मैंने आज की न्यूस पेपर का भी लिख रहा पहला वड विशवी आ यह जो बड़ा स से दूर हो जाए आप चाहते हो अगर यह तो आप क्या जब यह चाहते हो तो इस चाहने का कारण बनना विश अवे करने का मतलब किसी चीज़ का गोवे होने का किसी चीज़ के रुकने का किसी चीज़ के remove होने का, उसी को हम कहते हैं wish away, उसी को हम कहते हैं दोस्तों wish away, अगला दोस्तों आपके सामने दिया हुआ let down, let down है phrasal verb जिसका मतलब है fail to support, fail to support, support करने में असमर्थ हो जाना, that is let down, उसी को हम कहते हैं let down, fail हो जाना support करने से, अगला दिया है दोस्तों tear off of, tear off which means remove कर देना, rip off करने का मतलब ही remove कर देना, pull apart मतलब खीच के अलग कर देना, pull to pieces यानि के टुकडे करके अलग कर देना, shred कर देना ये भी टुकडे होना, अलग कर देने को हम कहते हैं that is tear off of, tear off, याद रखेगा दोस्तों, लिख लेजी tear off को, अ कर देना, alt कर देना, ideas को, बदल देना, beliefs को, views को, इनको change करने को हम कहते हैं, दोस्तों, move कर देना, move away from, अगला दोस्तों दिया हुआ है, hold against, hold against है, जिसका मतलब है feel angry with someone, about something they did in the past, तो angry feel करना, किसी विखती के बारे में, क्यों क्योंकि उसने कुछ ऐसा किया है past में, जिसके विज़े से आज आप, गरजेस रख रहे हैं, उसके खिलाफ कि अच्छा, इसने दस साल पहले मुझे से ऐसा कहा था, ओहो, आज सारी चीज़े अच्छी ते हो गए लेकिन आज ये फिर मुझे दिखा तो आप मैं पुरानी बाते ले आता, होते हैं ना, कुछ लोगों के ल बड़ा भरा पड़ा रहता है, वो जिंदगी में बहुत परेशान रहते रहते हैं, अच्छा, स्कूल के टाइम पर इसने मेरे से बॉल चीन लीती, आज ही मुने मिला है, लोग अपनी गरजेस भड़के रखे होते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए हैं, होल्ड अगेंस, ऐसा दन हो गया, आईए, आप दोस्तों आगे बढ़ते हैं, फ्रेजल वर्ब के बाद, इदेम से फ्रेजस पर आते हैं, पहला एदेम है, ले दे बेस, या फिर ले दे फाउंडेशन, किसी चीज़ का बेस रख देना, या फाउंडेशन रख देना, that means, to make a start, किसी चीज़ की श प्रोवाइड कर देना, from which something bigger develops, जहां से कुछ बड़ा डेवलेप होता हो, है न, या to provide basic ideas, from which something to be successful, या फिर बड़ा कोई आबड़े ideas प्रोवाइड करना, जिससे कि कोई छी successful हो पाए, उसी को हम कहते हैं, ले दे बेस, या ले दे फाउंडेशन, ले दे बेस, या ले दे फ effect that, to the effect that, जिसका मतलब है, referring to the general meaning of something spoken or written, कोई चीज जो लिखित है, या फिर मौखिक है, spoken or written है, उसके general meaning को बताना है, किसका general meaning यह है, that way, it's to the effect that, इसका मतलब यह है, कहते हैं, इसका मतलब यह है, to the effect that, इसका मतलब जो भी है, ऐसे करके, अगला idea में, be at the center of something, be at the center of something, that means, if a person is at the center of something, that is happening, they are involved in it more than other people, that means, जो व्यक्ति, center of something, इसका मतलब यह हो गया, कि वो बाकी लोगों से ज़्यादा involved है, किसी प्रकार के work में, टास्क में, उसको हम कहते हैं, इसलिए वो person क्या है, he is, या फिर be the center of something, इसी से आपको एक और idea मियाद आ रही होगी, क कोई एक व्यक्ति है, जो center of attraction हो रहा है, इसका मतलब वो अपना ज्यादा attention चाहता है, तो वो एक अलग हो गई, ठीक है, वो idea में आपकी अलग हो गई, अगला idea में, of one's own making, of one's own making, brought about by one's own action, कोई काम आपकी खुद के action की वज़ए से होता है, खुद के action की वज़ए से कुछ होने का हम कहते है, of one's own making, की आपकी खुद की making है, खुद के आपने जो काम किया, उससे ऐसा हुआ है, अगला idea for instance, it's a very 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 common idiom, बहुत common लिए है, मैंने इसको लिख दिया, for instance का मतलब होता है, as an example, या फिर कहते हम for an example, उससे हम बोलते है, for instance, इससे related पता है, दोस्तों ही error आ for instance होता है, सबको पता है, for instance होगा, तो शायद ध्यान ना दे, अगर आपने इसमें ध्यान नी दिया, for instance मतलब for instance ही होगा, article नहीं लगा सकते, article लगा दोगे गलत होगा, यह वाला error आया, तो सोच के देखो, तो ध्यान लगो, error तो कही से भी बना देते है, है ना, चलो screenshot लो चलो, डन हो गया, आईए, अब दोस्तो हम reading की तरफ आते हैं, reading करने के लिए, vocabulary के uses को ध्यान रखने, grammar को ध्यान रखने की ज़रूरत भी नहीं है, मैं आप लोगों को बताता हूँ दोस्तों, reading करते कैसे हैं, लेकिन उससे पहले, आप इसे सभी लोग, जो math, reasoning, English, तीनों को लेकर बड़े doubt में रहते हैं, आप लोगों के लिए कल, यारी tomorrow का जो दिन है, बड़ा ही आच्छा शांदार दिन है, पुछो कैसे, क्योंकि कल आप लोगों के लिए एक class होगी, वो class है, marathon class, एक ये marathon होगी, जिसमें दोस्तों, English, Maths, और reasoning, इन तीन की class होगी, लगातार class हो around 12 घंटे तक की, 12 hours की एक class होगी, आप में से सभी लोग, आप सब लोगों का श्वागत है, आप राम से आईए इस 12 घंटे की marathon class में पढ़िए, क्या पढ़ रहे हैंगे 12 घंटे की marathon class में, एक्जाम है दोस्तों, 17 तारीक का, हाँ, 17 दिसमबर का एक्जाम है, SBI, PO, Pre, वाले students के लिए, यह जो exam है दोस्तों, इस exam को लेकर हम लोग पढ़ रहे होंगे, जो भी आपने पढ़ाई करी अब तक, वो सारी पढ़ाई को ध्यान रखना बहुत जरूरी है, इसलिए एक revision करवा दूँगा, मैं पूरा English का ऐसा तगड़ revision कि आपको सब वो चीज जो आपने इसे छूट ना जाए, होता है नहीं कि exam में गया और आपको लग रहा है, यार मैंने पढ़ा तोता लेकिन मेरे धिमाग में नहीं आ रहा, बस यह चीज किसी की feeling अंदर धिमाग में आए, बाकि जिसने इतना बढ़ा हो, करके आए का paper, है ना, तो कल करेंगे, अब यह जो कल है, not only for SBI PO, यह अब exam सिर्फ आपने नहीं दिया, SBI PO का form ने बढ़ा, आप ही जो न, आप ही पढ़ो पुरा, पुरा दिन पढ़ो न, 12 गंटे, पुरा दिन पढ़ो बढ़िया फस्स क्लास, अब पढ़ेंगे कब, कल दोस्तों, यह क्लास होगी, सुबा नौ बजे से, 9 एम से क्लास करेंगे, रात के 9 बजे तक क्लास रहेगी, आप मेरी बात समझेंगे, 9 एम से 9 पेम की इस क्लास में, दोस्तों, यह 12 गंटे की क्लास में सबसे पहले आप मैथ पढ़ रहे होंगे, 9 बजे से, फिर रीजनिंग पढ़ रहे होंगे, फिर इंगलिश पढ़ रहे सब्सक्राइब कर लेना आपका जो वीडियो का इविंट भी आपका लग जाएगा एक दो घंटे में आप दिखोगे लग जाएगा ठीक है कल लेकिन नौ बते कलिए रेडी रहना ठीक है सबको information पता चलगे कितने लोग आएंगे मुझे बताओ कि सर आएंगे बिलकुल एक बार मुझे बताओ कि जी सर बिलकुल आएंगे ऐसी सब लोग बताओ कितने लोग आओगे सभी आएंगे ना बहुत बड़ी है कितनी अच्छी बात है बहुत बड़े कर बाकि सारी क्लासस को छोड़कर आपको यह क्लासस देखने कल मैं भी नहीं आपको बाकि क्लासस बढ़ाऊंगा समद्रें मेरी वाद आईए वर्निंग साइन पढ़ते हैं दोस्तों वर्निंग साइन की बात क्या कह रहे हैं आपको मालूमें 2020 की बात थी इंडिया और चाइना के बीच में स्टैंड ओफ हुआ जगड़ा हुआ था जिसमें हमारे कई सारे जवान जो थे शहीद हो गए थे और चाइना के तरफ से भी मिल थोड़ा बहुत सलूशन निकला था पर नोट ऐसा कोई मतलब ऐसा नहीं से हम कहते हैं तो हुआ क्या दोस्तों उसके बात से अभी हम लोग देख रहे एक बार फिर से चाइना की जो मिलिटरी है कुछ-कुछ जगा पर उसने अंदर घुसपैट करने की कोशिश करी आप लो हुआ है इंडिया अभी शांत क्यों है इन सब चीजों पर कुछ step क्यों नहीं ले रहा कुछ कहे क्यों नहीं रहा यह सब बातें यहां पर कह रहे हैं तो आप बड़े ध्यान से सुनना दो ठीक है वर्निंग साइन है और फ्रेश इंडिया चाइना फेस एक फेस आफ हो रहा जगड़े का वर्निंग साइन है इंडिया के नौट विछावेज सि incorporating on the Chinese border by staying silent शांत रहकर Chinese Border पर जो situation है उसको इंडिया विशावे नहीं कर सकता उसे रोक नहीं सकता उसे । tiles kw कर सकता हुसे खता मने कर सकता रिभूउव नहीं कर सकता शांत रहर के नहीं अ कर एक और कोशिच की गई है चाइनीज मिलिटरी की दौरा ट्रांसग्रेस करने की है ना इसको उन्होंने अनुपालन नहीं क्या तोड़ने की दिस ताइन यह हुआ है इन दी तवांग सेक्टर इन दी इस्टन सेक्षन ऑफ दी इंडिया चाइना बाउंडरी में यह बताता है कि फिलाल बड़ी डेंजरस स्थिती बनी हुई है along the LAC that is line of actual control उसको हम line of actual control कहते हैं इंके बॉर्डर को एक crisis which begin यह क्राइसित जो शुरू हुई थी April का महीना 2020 में with PLA transgression है न PLA transgression PLA अब चाइना की वो political थरकार को भोलते उसका transgression हुआ था लदात में in the western sector of boundary में has now appeared to have widened अब वो चीज़ बड़ी प्रतीत हो रही है इन अरुनाचल प्रदेश तक में उसने की पूरी उनकी साजेश है कोशिश है डिफेंस मिनिस्टर अब हुआ क्या हमारी तरफ से क्या statement कैसा कैसा डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सेंग सेड इन पार्लियमेंट इंडियान आमी ने उन्हें फोर्स फुली पेज दिया अपनी अपनी पोस्ट पे चाइनीज मिलिटरी को पी एले को दी मिनिस्टर्स कॉमें इंडिया में पॉलिटिकल पार्टी की जो एक आर्मी का स्टेट्मेंट आया उस स्टेट्मेंट से पता भी जल गए कि यहां ये क्लैश हुआ था इंडिया में पॉलिटिकल पार्टी की जो ओपोजिशन है विच आज क्रिटिसाइज इसने क्रिटिसाइज किया दिनरेंद्र मुदी गवर्मेंट्स कॉंटिनिव रिटी सेंज लगातार शांत रहने को ऑन चाइना बॉर्डर इशू पर स्टेज आव वोक आउट आफ्टर ना करें वोक आउट करके चला जाए ऐसे काम चलेगा क्या नहीं चलेगा आज अब आपको न्यूस समझ में आती है क्यार ऐसा हो गया तो आपको अपने अंदर से भी कई बार गुस्सा आती हो गयार हम कुछ करते क्यों नहीं है हम आगी की कोई बात discussion बढ़ाते क्यों नहीं असल में क्या होता है यह चीज़े हो रही होती है बट इसका कोई जब तक fruitful result नहीं निकलता तक तक कोई महिने रखता नहीं है कोई चीज़ बट कई बार ऐसा भी होता है कि कुछ बाते मीडिया में आती ही नहीं है discussion गरने की कोशी होती ही लेकिन आती है बट हाँ अगर कहीं क कोई जगड़ा हो रहा है तो वो तो देखो ध्यान लखने वाली बात है क्योंकि यह problematic है यह फिर खतरनाग बन जाती है बनती है ना as troubles now flare in Arunachal Arunachal प्रदेश में जो troubles हैं वो बढ़ गए है परेशानी the situation in Ladakh still remains unresolved Ladakh में situation अभी भी unresolved है इंडिया is yet to resume patrolling इंडिया अभी patrolling करना शुरू करने वाली है अभी इस दोनों तरफ की demilitarization हो चुका था border पर कि वहां की military अलग यहां की military अलग कोई military वहां पर border पर नहीं थी और patrolling भी कोई engagement areas में वेर temporary जो buffer zone से have been established a temporary buffer zone established के गए वाइल चाइनीज मिलिटरी रिमेंस ओन इंडिया साइड ओफ एलसी इन टू अदर friction points जो हमारी तरफ का हिस्सा है न वह वहां पर आ चुकि है Chinese military two other friction points में इन डेप संग और दूसरा है डेंप चौक यह दो जगा है what is clear क्या चीज साफ है is that वो यह कि Chinese military has decided कि उसने तो decide कर लिया है for reasons still unexplained क्या कारण है किन कारणों की वज़ा से decide क्या वो unexplain है लेकिन decide कर लिया है to uniliterally change कि अपने ही मनमाने ढंग से China है बदल देगा how both sides manage कि कि किस तरीके से दोनों sites manage करे what were previously mutually recognized distributed areas उसको उसने अब मनमाने ढंग से कुछ ना कुछ decide कर लिया है कि यही तो करके बात हो रही है तब ही तो वो सुननी रहे तब ही तो अंदर घुसा है यही तो बात हो रही है तब ही तो वो अंदर घुसा आया managing what has become a life water यह manage करना कि क्या अब जो यह life water है after three decades of relative piece 30 ताल तक piece रहने के बाद अब क्या बनेगा इसको manage करना and crafting a modest vivendi modest vivendi समझ गए एक तरीके का agreement बना लेना with the china in this new situation has now emerged as a pressing challenge अब यह pressing challenge बन चुका है for new Delhi India के लिए यह challenge बन चुका है for new Delhi India के लिए this is both यह क्या है दोनों की दोनों चीज़ें एक military and political challenge बनता है addressing it will require इसको address करने में requirement क्या होगी as a first step transparency and taking the opposition and public along on an issue far too important जो की काफी ज़्यादा important होगा to be led by apparent consideration over optics कि अभी हम कुछ optics पे ध्यान रखतें कि future में ऐसा ठीक हो जाएगा ठीक है उसको ध्यान कि कुछ नहीं होगा जो फिलाल अभी दिख रहा है apparent consideration है उसको ध्यान रखकर कोई न कोई step उठाने होंगे those consideration जो consideration है फिलाल अभी reality में also appear to be one factor वो एक ऐसा factor भी बनती है behind the continuing freeze in high level political contact with China कि इसमें रोक लग चुकी है कि high level political contact नहीं हो रहा है चाइना से है ना कि high level talk हो तक तो चीज़े शुदरे है high level talk नहीं हो तो नहीं शुदरेगा जिससे कि with Prime Minister Modi and President Xi Jinping avoiding a formal meeting क्योंकि इनके बीच में कोई formal meeting नहीं हो रही है अवाइड कर रहे है अट two recent multilateral summits में भी meeting हो सकती थी इस पर discussion हो सकता था लेकिन कुछ यहां पर नहीं हुआ है that the leaders have not spoken for more than three years दोनों यह तरफ से leaders जो है main उन्होंने तीन साल से जदा होगे इस पर discussion किया ही नहीं bearing an exchange of please entries at the G20 summit भले ही अगर हम यहां देखे G20 summit में दोनों लेगे please entry movement mood में लेकिन फिर भी कुछ नहीं हुआ is an unattainable situation है as risk continue to rise risk लगाता बढ़ता जाता है along the borders a resumption of dialogue dialogue मतलब बातचीत होना बातचीत का फिर से resume होने को यानि की फिर से होने को हम कहते है कि इंडिया को अलाव करेगा to convey its concerns at the highest level इंडिया अपने concerns highest level पर पहुंचा पाए the public also remains largely in the dark और जनता भी जो है अंधेरे में रहती है on the events that have transpired along the borders जो कि बॉर्डर के आजपास होते हैं as well as the developments that led to the loss of life of 20 Indian soldiers और साथ में 20 Indian soldiers की वहाँ पर जान भी गई थी शहीद भी हुए थे 2020 में हम यह सारी सारी चीज़ें पर अंधेर में रह रहते हैं if the government's apparent hope was to maintain a silence अगर सरकार की ओप यह के silence यह बनाये रखेंगे until the crisis results in due core जब तक की crisis resolve नहीं हो जाती the latest clash has served a warning sign that it is nowhere near ending लेकिन हाली में क्विर जो clash हुआ है वह बिलकूल एकदम warning की तरह हमें दिखाता है कि शान्त रहने से कुछ सबको समझ माया कैसे हमने writing कर ली हमें जरूरत पड़ी सिर्फ vocabulary की और वोकीबियरी विले से हमने उसके यूज़े संच लिया और से कर भी लिया बताये सब को समझ माया हो जरूरत पड़ी थी हमें vocabulary की बuç समझ गए बहुत बढ़िए आईए दोस्तों अब हम बढ़ते हैं आगे सेotchे अपने इक एक काम कर देंगे जल्दी से से अच्छा लग अब दुम्राइब आता है कि असल में आपको सम्झ आ रहा किसर यह नहीं समझ माया क्या आपको चाहिए और वो भी लिखो बट कॉमेंट में लिखो पहला आटिकल हो गया वर्निंग्स हैं दूसरा एनर्जी कॉनन ड्रम इसे पड़ते हैं कॉनन ड्रम का मतलब हमने पड़तन पहेली होती है उसे कहते कॉनन ड्रम अब तो ठंडा हो गया पूरा पानी आए एनर्जी कॉनन ड्रम एनर्जी को लेकर अभी क्या है पहेली बनी हुई है ओन इंडिया बेटिंग बिग ओन शोलर पावर किस चीज को लेकर कि इंडिया तो ना बड़ी बिड ले रही है बेटिल लेने का मतलब होता है कि बैया मैं शर्त लगा रहा हूं बहुत बड़ी पावर है अगर आम बात कर हैं सोलर पावर की सो सोलर पावर इस इंपरटिंट फोर इंडिया इंडिया के लीए इमपरटिंट है बट इट विल नॉट सर्व एवरी एनर्जी नीड लेकिन हर वो जरूरत जो एनर्जी के होते हैं वो यह सर्व नहीं कर पाएगा यह ऐसा क्या रहा है अभी फिलाल के लिए और कर पाए तो यह तो बहुत अच्छी बात हो गई कितने लोग ऐसे हैं जो किसी ऐसे कॉलेज में पढ़ते हैं जहां पर दोस्तों सोलर पावर प्लांट लगा हुआ है और वहां सोलर एनर्जी से उनके कॉलेज के स्कूल के पंके जो हैं या कूलर जो हैं एसी जो हैं चलते हैं है ना ऐसे बहुत सारे अपने देश में स्कूल्स हैं कॉलेजिस हैं यूनिवर्सिटी के अंदर हैं जहां पर स्वोलर पैनल लगाए हुए हैं वो डेमों के तौर पर वो ठीक ठाक काम कर रहे हैं वो बहुत अच्छे लेवल पर काम अभी नहीं कर रहे हैं शायद उसके लिए पैनल बहुत बड़े लेवल पर लगाना पड़ जाता है है ना बट ऐसे बहुत सारे लोग होंगे आप जरह आपको पता होगा जरह बताईएगा आप लोग एक बार बताईए मुझको At the core of इंडिया's energy transformation India की energy transformation की बिलकुल core की में की बात करें is its bet on solar power तो वह सोला पावर पर बेट ले लेना Based on a commitment, एक commitment किया गया था, उस पर based होकर commitment ये था to address the global climate crisis, India has promised to source nearly half its energy, कि India अपनी जो energy अभी इस्तिमाल करता है, उसमें से आधी energy का source बना लेगा from non-fossil fuel sources से by 2030. So non-fossil fuel sources में क्या अपने पास बनता है, ये बनता है, solar energy यानि solar panel. And in the shorter term में, source at least 60% of its renewal energy from solar power से इस्तिमाल करेगा. However, a disclosure in parliament by the minister of power, new and renewable energy, इनके दोरे एक disclosure हुआ, disclosure मतलब बताया गया. ये suggest करता है that India faces significant headwind in this quest. इस quest में, स्क्वेज में, खोज में बहुत जादी headwind है अभी है हमारे सामने. Headwind मन्दब रुकावटे, परिशानिया बहुत है. एक key central policy, एक important main central policy to source solar power. Solar power को source करने के लिए, लेने के लिए is facilitating the establishment of large solar parks. ये क्या कर रहे हैं, facilitate कर रहे हैं कि बड़े-बड़े solar parks को establish किया जाए, small solar power projects जो हैं, उनको establish किया जाए, usually translate to higher per unit production cost. जो कि क्या करते हैं, higher per unit production cost को translate कर देते हैं, मतलब इसकी requirement है, बड़े-बड़े parks बनाने के ज़रूरत है. अभी park का मतलब घस के मेंदान नहीं, वो जो solar panel जहां बना रहे हैं, उसको पार्क ही कहा जाता है, जैसे IT पार्क है, तो IT पार्क में पार्क नहीं है, असल में घस का मेदान नहीं है, IT वाले सारे काम हो रहे होते हैं, उसको शिकरम आउंपार्क कहते हैं. उसे facilitate हो सकते हैं, the initial plan, शुरुआत को जो plan था, was to set up 25 parks, 25 parks set up किये जाएंगे, capable of generating at least 20,000 megawatt by 2019, जहां पर 20,000 megawatt जो energy है, वो generate हो पाएगी 2019 तक, जो कि अब निकल चुका है, in 2017, government scale this to 61 parks, government ने इसे 61 parks तक बना दिये थे, है ना, 25 से 61, with a target of 40,000 megawatt, it emerges however as of 2022, 2022 में emerge होते हुए, that only a fourth of the capacity has been achieved, तब तक हमें पता चलाएं कि सिर्फ इसकी one fourth capacity है, जो कि अभी तक अचीव हो पाई है, that is projected 10,000 megawatt have been commissioned, जो कि 10,000 megawatt के आस्पासी commission हो पाई है, तो असल में वही चीज़े, कि जब हम एक projection बनाते हैं, projection तो देखो यार अच्छी बात है, हम जब बड़ा projection बनाते हैं, फिर उसके बात उपर काम करते हैं, बट reality में हम देखना पड़ेगा, जो जरूरत है, उस जरूरत के हिसाफ़ साफ़ साय सोलर, जो energy है, उसको अभी के जरूरत होगी, और technology की जरूरत होगी, और जदा ब्रेन लगाने की जरूरत है, कहने का मतलब यह, reality अपने सामने, ऐसा नहीं काम नहीं करें, काम कर रहे हैं, बट अपने पास यह result है, four projects have been cancelled, चार project cancelled हो चुके हैं, by the center's old admission के द्वारा, due to tardy progress, तो कि उसमें बहुत slow progress था, the roadblocks in the center's estimate have been challenges in acquiring land, land को acquire करने में बड़े challenges आ रहे हैं, with a clear tilt, जा clear tilt हो, जुकाव उसका clear हो, setting up infrastructure necessary to transmit power, अब ऐसे infrastructure को भी setup किया जा रहा है, जो जरूरी है, power को transmit करने के लिए, produced at these parks to the grid and in an unusual disclosure, environmental issues in Rajasthan and Gujarat, where projects have been halted, जहां projects को रोख दिया गया है, because their transmission lines encroach upon the habitat of the critically endangered great Indian bastard, क्योंकि वो यहाँ पर सबसे अधा खत्रे में जो great Indian bastard है, यह खत्रे माइला था, अगर वहाँ पर भी उसको encroach कर दे, जो जमीन की समस्या, यह समस्या भी काफी जाद आती है, जहां पर land मिल रही है सही, वहाँ या तो encroachment हो जा रहा है, तो environment का भी ध्यान रखने की ज़रूरत है, जहां जमीन है already, बट वो जमीन के solar की energy को resource बनाने के लिए पाक बनाने के लिए, फिर उसे साब से नहीं है, काफी सारी समस्या आती है, जिस वजय से कोई जो projection लिया, वो projection क्या है, पूरा नहीं हो पाता, बट कोई बात नहीं, कोशिश हो रही है, सबसे अच्छी बात यह, आज अगर हम कोई चीज़ डिसाइड करते हैं, कि इस दिन तक achieve करेंगे, नहीं achieve कर पाएंगे, तो कुछ तो achieve कर लेंगे, अगर लगातर कोशिश करते रहेंगे, उस दिन नहीं कर पाएंगे, तो एक दिन तो करी लेंगे, बट लगातर कोशिश करते रहेंगे, अगर लेकिन बीच में छोड़ दिया, रुख गए, तो बेकार है, अब वो चीज़ खेला रहा है, यह चीज अच्छी ब meeting renewable energy targets, renewable energy targets को पूरा करने में यह on track है, इनके इस claim के वबजूद भी, it is no secret, ऐसा यह कोई secret नहीं है, that India is lagging behind, इंडिया किसी चीज में पिछे हो रहा है, by the end of 2020, India had committed to having a place, 1,75,000 megawatt of renewable energy capacity, यह commitment किया गया था, 2022 तक ऐसा हो जाएगा, with 1,00,000 megawatt from solar power, जिसमें 175 है, तो 1,00 to solar power जाएगा, however, only around 61,000 megawatt of such capacity has actually been installed, but कोई बात नहीं, 1,75,000 megawatt सोचा गया था, जिसमें 61,000 megawatt फिलाल के लिए भी है, जो की install हो रखा है, for a few years now, अब से कुछ वर्षों तक, there has been considerable hype, काफी जदा hype रही है, around solar power, achieving grid parity, grid parity in India, इंडिया में जो grid की कम है, उसको ही पूरा कर देगा solar power, meaning, power companies, जो है, are able to sell it, at a price, lower, या तो इसे lower price पर sell कर पाएंगी, और as much as conventional sources, या फिर जैसे conventional sources उस पर sell कर पाएंगी, but this does not account for these subsidies, लेकिन या ऐसा नहीं होगा कि subsidies से मिलेगी, या फिर concessions होगा, front loaded by the government, ऐसा नहीं होगा, सिधा जो power companies है, वही pay कर के देंगी, क्योंकि आज के टाइम पर अगर आप solar panel को सोच खुद के लिए लगा लो, तो solar panel में जितना आपका खर्चा आएगा, उस जाब से आपकी usability नहीं हो पाती है, तो लोग बिजली जो आती है, उसको खर्च करना पसंद करते है, फिलाल के लिए जो technology अपने पास में, ये चीज़े, पट ऐसा सोचा गया था, बट कोई बात नहीं हुआ तो, इंडिया को क्या करना चाहिए, लगातार एक्सपेंड करते रहना चाहिए, इस economy on the back of renewable energy, ति government must take a hard look at whether renewable power, government को इस पर बहुत सक्ती से ध्यान रखना चाहिए, कि जो renewable power है, solar, wind और nuclear है, meet standards of economic viability, economic viability के हिसाब से कुछ उलंगन ना हूँ, इसके हिसाब से काम हो, environmental sustainability को भी ध्यान रख कर काम हो, solar power may be a valuable tool, हो सकता है valuable tool हो in इंडिया's energy transformation story में, but it cannot be the penitia for every need, लेकिन हर एक need के लिए penitia नहीं है, कहने का मतलब है, हर एक समस्या का समधान नहीं है, ये कहने का मतलब है, तो अभी हम लोगों ने पढ़ लिया, फिलाल अभी situation क्या चल रही है, इंडिया में, जो की solar panel की हो रही है, फिलाल अभी situation क्या है, solar panel की वो हम लोगों ने देख लिया, और article को हम लोगों ने देख लिया, article आपको समझ में आ गया है, सभी को मुझे बताएं, ये सर समझ में आ गये, तो article हम लोगों ने पढ़ नहीं है, अब मैं आपको homework के article देता हूँ, ठीक है, हमें दोरों आएंगे, tap करेंगे, warning sign on a fresh India, China, ये हो गया, ये हो गया, देखो, census as a mirror of past and present, जो census होता है, वो mirror दिखाता है, past or present का, census में पता है, क्या-क्या पता चलता है, हम ये नहीं कहते हैं कि census में हमें सिर्फ ये पता चल जाता है, कि जन्गड़ना कर ली, कि पहले लोग जो की संख्य थी, वो इतनी है, इतनी थी और अब इतनी है, सिर्फ इतना नहीं, हमें ये भी पता चल जाता है, कि पहले लोगों की संख्या इतनी थी, जिसमें से इतने प्रतिशत लोग ऐसे थे, जो कि गरीब ही रेखा से भी नीचे हैं, इतने प्रतिशत ऐसे थे, जो गरीब ही रेखा तो काफी कुछ डेटा हमें पता चल रहा है तो इसी की बात करेंगे एक mirror एक आइना होता है हमारे past का भी और present का भी तो फिलाल अभी हमारे past की कुछ चीज़ें दी गई है और study है तो ज़रा एक बार पढ़ोगे तो reading करके आपको समझ माएगा आपको आज क्या नहीं समझ में आया मुझे आपको और क्या चाहिए वह मुझे बताएगा इंग्लिश पढ़ने के लिए अभी फिलाल में रोक रखाता है क्योंकि आरेकेडमी उपर нрав disaster चल रही थी और अब कल हमपूरा दिन करेंगे मेरतन क्लास तो मेरथन क्लास के लिए दोस्तों पूरी तरीके से सतके साथ आपकी साथ दोस्तो आज आपको लेनी है तो आज की दोस्तों दस बजे चलती है 10 a.m. पर FCI की नाइन एम पर दोस्तों special class लगी हुई आप देखेंगे कल की करण के वेच से नहीं लग पाई थी उसकी बाद 11.15 से class लगी हुई है ठीक है और उसके बाद दोस्तों दूसरी class ल बढ़िया तरीके से कोई दिक्कत समसे आएगा तो बताईए गार चलिए सेशन करते हैं खतम अच्छा लगाए तो लाइक बटन में कर दीजे प्रेस डिस्किप्शन में लिंक दिया हुआ है आप लोग टेलिग्राम जॉइन कर लेना पीडिया वहीं से आपको मिल जाएगी बाकी मुझे अगर आप उससे सोशल मीडिया पर नहीं जुड़े हो तो सोशल मीडिया पर जुड़ जा रहा मिना नाम ढूले ना विशाल पर यह यूविल फाइंड मी आप लोग जहां पर नह हो आपन दौना इंस्ता पर जर्ड़ेख आजाना शेका छाना मीफिए आज चाना यूविपू जर्ड़ेख लेना यूटू जैना सुंश्ट्राइब कर लेना थांक्यू वेर्यमच यॉजा जै पारत हैंक्यू